भारती सेनाओं को विश्व की बहतरीन सेना बनाने के लिए उस दृष्षी से आज कैबिनेट कमेटी आउन सेक्योटी ने भी एक आईटिहासिक फैसला किया है आज का अगनिपत नामक एक transformative योजना हम ला रहे हैं जो हमारी armed forces में transformative changes लाकर उन्हें fully modern और well equipped बनाएगी है अगनिपत योजना में भारती नौजवानों को बता और अगनिवीर armed forces में सेवा का उसर प्रदान किया जाएगा और यह योजना देश की सुरक्षा को मजबूत करने वह हमारे हिवाओं को military service का उसर देने के लिए लाई गई है आप सब मेरी इस बात से जरूर सहमत होंगे कि संपूर्ण रास खास तोर पर हमारे नौजवान आरण forces को सम्मान के नजरिये से देखते हैं अपने जीमन काल में कभी न कभी है प्रतेक बच्चा सेना की वर्दी धारन करने की वह तमन्ना रखता है अगनी पठ योजना के अंतरगत यह प्रियास किया जा रहा है कि इंडन आर्ण forces का प्रोफाइल पूरी तरह से यूथफुल हो यूथफुल प्रोफाइल से यह फाइदा भी होगा कि उन्हें नई नई टेकनलोजी के लिए आसानी से ट्रेन किया जा सकेगा और उनकी हेल्थ और फिटनेस का लेबल भी काफी बेहतर होगा साथियो इस अगनी पठ योजना से इंप्लाइमेंट अपार्चुन्टी बढ़ेंगी और अगनी बीर सेवा के दौरान अरजिती स्किल्स याम एक्सपरियंस उन्हें विभने शेत्रों में इंप्लाइमेंट भी प्राप्त कराएगा और इससे भारती अर्थविवस्था को भी हायर स्किल्ड वर्क फोर्स की उपलब्धता होगी जो productivity gain और overall GDP growth में सहायक होगी अगनी बीरों के लिए एक अच्छी pay package चार साल की सेवा के बाद exit पर सेवा निरी package यह एक liberal death and disability package की भी बेवस्था की गई है